भाई लोगों नमस्कार, मेरी क्रिप्टो फैमिली में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको वीडियो लेकर आया हूं, कुछ नई अपडेट लेकर आया हूं। कुछ वीडियो में आपको बिटकॉइन के और क्रिप्टो करेंसी के प्राइस के बारे में कुछ बात करूंगा। कुछ बात करूंगा कि क्या आने वाले टाइम में बुल रन जो है वो आ सकता है या नहीं आ सकता है, या क्रिप्टो करेंसी जो है या बिटकॉइन जो है वो अभी आने वाले टाइम में पीछे जा सकती है, चौबीस पच्चीस हजार डॉलर पर जा सकती है या नहीं जा सकती है, ये सारी बातें बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं लेके चलता हूं आपको बिटकॉइन के प्राइस के बारे में और आपको दिखाना चाहता हूं कि इस समय मार्केट में क्या चल रहा है सिनेरियो। तो थोड़ा सा नजर डाल लेते हैं और उसके बाद फटाफट चलते हैं आज की ताजा कुछ अपडेट के ऊपर। तो दोस्तों यहां आप देख सकते हैं बिटकॉइन जो है वो करीबन तीस हजार चार सौ तीस हजार पांच सौ के आसपास समझ लीजिएगा, तीस हजार पांच सौ डॉलर के आसपास चल रहा है, पॉजिटिव चल रहा है। आप मार्केट देख सकते हैं, काफी कुछ ग्रीन है, काफी कुछ रेड भी है, लेकिन अल्टीमेटली अगर इसको माना जाए तो ये जो है उसको मैं ग्रीन ही मान के चलूंगा, क्योंकि थोड़ा बहुत करेक्शन जो है वो मार्केट लेता रहता है। तो दोस्तों आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा कि आप ये मत मान के चलिएगा कि बिटकॉइन जो है वो चौबीस पच्चीस हजार डॉलर जाएगा तभी मैं इन्वेस्ट करूंगा। आप इस समय भी बिटकॉइन में एसआईपी कर सकते हैं और मैं हमेशा आपको बोलता हूं कि अब उम्मीद जो है वो कम होती जा रही है, क्योंकि जिस तरीके की खबरें मैं आपको बताने जा रहा हूं और अपडेट देने जा रहा हूं उससे आपको लगेगा कि आपने पिछले टाइम में बहुत बड़ी गलती की जब चौदह पंद्रह हजार डॉलर बिटकॉइन चल रहा था। तो ये सारी चीजें आपको समझनी बहुत जरूरी है। तो दोस्तों मेरा नाम है आरके गुप्ता और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Earn With Rk. तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली खबर लेके चलता हूं और वो खबर आ रही है kucoin की तरफ से। बहुत सारे लोग जो हैं kucoin में इस समय काम कर रहे हैं, ट्रेडिंग करते हैं, काफी अच्छा एक्सचेंज है। और आपको बताऊं कि जो खबर ये आ रही है वो ये है कि भैया आपको जुलाई तक इसमें केवाईसी पूरी कंप्लीट करनी पड़ेगी। अगर आप केवाईसी नहीं करते हैं तो आपका जो अकाउंट है उसको ब्लॉक किया जा सकता है। तो ये इन्होंने क्लियर कट कह दिया है केवाईसी पूरा करने के लिए। इसके पीछे कारण ये है कि गवर्नमेंट के बहुत सारे जो है रूल्स रेगुलेशन अब जो है सारे तमाम एक्सचेंजेस के ऊपर धीरे-धीरे लागू हो रहे हैं। तो आप लोगों ने अगर केवाईसी नहीं की है तो उसको आप जरूर कर लें, जिससे आपको आने वाले टाइम में कोई भी किसी तरीके की हर्डल जो है वो फेस करने को ना मिले। तो दोस्तों दूसरी खबर पे मैं लेके चलता हूं और दूसरी खबर जो है वो बहुत ही धांसू है और आप सुनेंगे तो आप बातें खिल जाएंगी, क्योंकि बड़ी-बड़ी वेल्स जो हैं वो अभी भी लगातार बिटकॉइन को बाई कर रही हैं। हम हमेशा आपको यही रिकमेंड करते रहते हैं कि भैया देखो एसआईपी करते रहो, बिटकॉइन का प्राइस जो अभी उनतीस हजार तीस हजार चल रहा है ये ज्यादा नहीं है, क्योंकि जब बिटकॉइन आगे बढ़ेगा तो आप हाथ मलते रह जाएंगे। तो खबर जो आ रही है वो आ रही है माइक्रो स्ट्रेटजी की तरफ से और मैं लेके चलता हूं आपको स्क्रीन पर और आपको दिखाना चाहता हूं कि खबर क्या है। और खबर यह है कि करीबन तीन सौ मिलियन डॉलर के बिटकॉइन माइक्रो स्ट्रेटजी ने खरीद लिए हैं। अगर मोटा मोटा देखा जाए तो ये बिटकॉइन जो बनते हैं वो बनते हैं 12,333। तो आप ये देख सकते हैं कि अभी कितना तगड़ा जो है वो बाइंग चल रहा है, ये तो हमें पता लग गया, लेकिन उसके बावजूद भी बहुत सारी वेल्स जो हैं वो बिटकॉइन को बाई कर रही हैं। तो आप ये समझ के चलिएगा कि बिटकॉइन की कीमत जो है वो अब ये उम्मीद अगर आप करते हैं कि यहाँ से तीस हज़ार से पच्चीस हज़ार डॉलर या चौबीस हज़ार डॉलर पहुंच जाए और हम बाय करें, तो ये नामुमकिन अब लगता है, क्योंकि जिस तरीके की खबरें मैं आगे भी आपको बताऊंगा तो उससे बेटर यही है कि जैसे जैसे बिटकॉइन जो है वो जैसे चल रहा है आप एसआईपी करते रहिएगा। दोस्तों अब मैं अगली खबर पे लेके चलता हूं और अगली खबर जो है वो बहुत ही अच्छी कह सकते हैं या बुरी भी कह सकते हैं। और खबर जो आ रही है वो आ रही है एफटीएक्स की तरफ से। स्क्रीन पर मैं लेके चलता हूं। एफटीएक्स की खबर यह है कि करीबन 7.3 बिलियन डॉलर का एसेट जो है वो रिकवर कर लिया है, ये इस तरीके की खबर आ रही है। और दूसरा यह है कि 2024 की शुरुआत में क्वार्टर वन में एफटीएक्स दोबारा चालू हो सकती है एफटीएक्स 2.0 के नाम से। तो मैं आप लोगों से यही पूछना चाहूंगा कि क्या अब आप एफटीएक्स में दोबारा जो है वो लेन देन करना चाहेंगे, अपनी क्रिप्टो करेंसी रखना चाहेंगे या नहीं रखना चाहेंगे? आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो लेकिन जितना अभी रिकवर हो रहा है वो अच्छी बात है, और ये रिकवर हो जाए तो जिन लोगों के पैसे बर्बाद हुए हैं, जिनकी खून पसीने की कमाई जो है वो बर्बाद हुई है, वो वापस आ जाए तो ये एक पॉजिटिव साइन ही माना जाएगा। दोस्तों अब मैं आपको एक और बेहतरीन खबर के ऊपर लेके चल रहा हूं। आप देख सकते हैं कि लगातार जो है वो ईटीएफ जो है वो दाखिल होते जा रहे हैं, लगातार बड़ी-बड़ी कंपनियां ईटीएफ दाखिल करती जा रही है। सबसे पहले ब्लैक रॉक ने अपना ईटीएफ दाखिल किया था, उसके बाद तमाम और कंपनियां जो थी वो अपना ईटीएफ जो है वो दाखिल करने लगी। और अब जो खबर आ रही है वो ये खबर आ रही है, मैं आपको स्क्रीन पे लेके चलता हूं। तो आर्क जो है वो अपना ईटीएफ जो है वो दाखिल कर सकता है बहुत जल्दी ही। और आप देख सकते हैं कि इस तरीके से जिस जितनी तरीके से ईटीएफ जो है वो आते जाएंगे उतना ही जो है पॉसिबिलिटी बन जाएगी कि जो बड़े-बड़े कॉर्पोरेट हाउसेज हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, वो इसमें इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर देंगे। दोस्तों अब मैं आपको अगली खबर पे लेके चलता हूं और अगली खबर भी जो है वो बहुत अच्छी है। और अगर आपकी जो नजर है बिटकॉइन कैश के ऊपर कभी रही हो या नहीं रही हो तो आप जरूर देख रहे होंगे कि बिटकॉइन कैश जो है वो करीबन पिछले हफ्ते 100% ऊपर पहुंच गया। मैं अभी स्क्रीन पर लेके चलता हूं और आपको दिखाना चाहता हूं कि बिटकॉइन कैश जो है वो 100% ऊपर बढ़ गया और इसने जो है करीबन 2 बिलियन डॉलर का जो मार्केट कैप है वो जोड़ दिया टोटल क्रिप्टो करेंसी के मार्केट कैप में।
तो ये एक आप देख सकते हैं बहुत अच्छा मूवमेंट है बिटकॉइन कैश का। मेरे कुछ दोस्तों ने मुझे फोन करके कहा था कि उन्होंने काफी बिटकॉइन कैश खरीद रखे हैं, काफी निराश थे कि उनका बिटकॉइन कैश जो है वो बढ़ नहीं रहा है, लेकिन अब उनको बड़ी संतुष्टि हुई। और ये सारी चीजें जो हैं, ये इसके पीछे क्या रीजन है, वो रीजन केवल ये है कि बड़ी-बड़ी इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो बाई करने में लगी हुई हैं। दूसरा, इतनी सारी कंपनियां जो हैं वो ईटीएफ दाखिल करने में लगी हुई हैं। तो इस समय अगर देखा जाए तो बहुत ही पॉजिटिविटी है मार्केट के अंदर और लोग जो हैं वो क्रिप्टो करेंसी की तरफ और बिटकॉइन की तरफ धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं। दोस्तों अब मैं एक खबर लेता हूं रशिया की तरफ से, और आपको पता है कि रशिया जो है वो काफी पॉजिटिव है बिटकॉइन को लेकर और क्रिप्टो करेंसी को लेकर, लेकिन वहां की सुप्रीम कोर्ट ने एक रूल्स रेगुलेशन जो है वो जारी किया है और उसमें उसने ये कहा है कि अगर आप बिटकॉइन को रूबल में कन्वर्ट करते हैं तो उसको हम जो है वो ये मानेंगे कि आप मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे हैं। तो देखिए, मैं आपको स्क्रीन पर लेके आया हूं और दिखा रहा हूं वो खबर कि अगर आप बिटकॉइन को कन्वर्ट करते हैं रूबल में तो इसको मनी लॉन्ड्रिंग मानी जाएगी। लेकिन एक चीज ध्यान रखिएगा कि अगर आप बैंक के थ्रू करते हैं तो टैक्स देना पड़ेगा, तो वो मनी लॉन्ड्रिंग नहीं है। लेकिन अगर आप कैश में इस तरीके की चीजें करते हैं तो उसको मनी लॉन्ड्रिंग माना जाएगा। तो भैया ये तो ऑब्वियस ही है, ये इंडिया के अंदर भी है और अमेरिका के अंदर भी है और बाहर भी है कि अगर आप कैश में अपने बिटकॉइन बेचते हो या क्रिप्टो करेंसी बेचते हो तो वो मनी लॉन्ड्रिंग में ही आता है। लेकिन अगर बैंक के थ्रू बेचते हो, एक्सचेंज के थ्रू बेचते हो तो वहां आपको टैक्स देना पड़ता है, जैसे इंडिया में थर्टी परसेंट देना पड़ता है, तो वो आपका पैसा जो है वो नंबर एक का होता है, वो मनी लॉन्ड्रिंग में नहीं आता है। तो दोस्तों आपको मैंने काफी कुछ खबरें, काफी कुछ न्यूज दी। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप हमें लाइक जरूर कर दें भैया, जिससे हमें मोटिवेशन जो है वो मिलता रहता है और हम थोड़ी हिम्मत करते हैं, मेहनत करते हैं आपको नई नई अपडेट देने की, नई नई खबरें देने की। दूसरा, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, आप नए हैं हमारे चैनल पर, तो इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं, घंटी का भी बटन दबा सकते हैं। और अगर आप हमें सोशल मीडिया पर जोड़ना चाहते हैं तो उस पर भी आप जोड़ सकते हैं, ट्विटर पर, टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर, सब पर आप जोड़ सकते हैं। और सभी पर आपको ट्वेंटी फोर आवर सेवन आपको अपडेट जो है वो मिलती रहती हैं और सारी चीजें आपको हम टाइमली आपको बताते रहते हैं। टेलीग्राम पर हम आपको बहुत सारी चीजें साथ में और भी देते हैं जिसमें आप ट्रेडिंग करके फायदा उठा सकते हैं। एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपसे बोलना चाहता हूं कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ट्रेडिंग करना चाहते हैं, क्रिप्टो करेंसी के बारे में सीखना चाहते हैं, लेकिन उनके पास कोई एक्सपर्ट नहीं है। अगर वो किसी यूट्यूबर से, किसी से बात करना चाहते हैं तो वो उनसे बात नहीं कर पाते, फोन नहीं लग पाता या फोन नहीं उठाते, बिजी रहते हैं। तो हमने दोस्तों कुछ मास्टर क्लासेस चालू की हैं जिसमें आप हमसे इंटरेक्शन कर सकते हो, one to one Zoom meeting में आप हमसे अपनी जो भी क्वारीज है वो पूछ सकते हो। दूसरा, हमारी तरफ से आपको प्रॉपर पूरा कोर्स आपको दिया जाता है क्रिप्टो करेंसी और बिटकॉइन के ऊपर, जिसमें हम आपको ए टू जेड सारी चीजें बताते हैं, ब्लॉकचेन के बारे में, लेयर टू के बारे में, क्या कैसे काम करती है, दूसरा टीए कैसे काम करता है, एफए कैसे काम करता है, कैसे हमें आ, हमें कैसे चार्ट रीडिंग कैसे करनी है, कैसे हमें ट्रेडिंग लगानी है, कैसे हमें ट्रेडिंग से प्रॉफिट उठाना है, फ्यूचर ट्रेडिंग कैसे करनी है, स्पॉट ट्रेडिंग कैसे करनी है, बहुत सारी चीजें हम आपको इसमें बताते हैं। तो इसका हमने गूगल फॉर्म नीचे दे रखा है, आप उसमें जाके रजिस्टर कर सकते हैं। हमारी टीम आपको कांटेक्ट करेगी। अगर आप हमारी शर्तों से सहमत होते हैं तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों, काफी कुछ अपडेट, काफी कुछ न्यूज हुई। अगली बार फिर किसी नई ताजा अपडेट के साथ आपके सामने फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।